नमस्कार, मैं हूं सुजीत सागर और आप देख रहे हैं live cities dot in. BJP के मंत्री Vinod Narayan Jha का फिर से एक विवादित बयान आ चुका है। इस बयान में वो सीधे-सीधे RJD पर प्रहार कर रहे हैं। उन्होंने क्या कहा है, सबसे पहले हम आपको वो वीडियो दिखाते हैं।
RJD का तो यूएसपी ही है भूरा बाल साफ करो, इसी की राजनीति करता रहा है और ये कर रहा है तो कोई आश्चर्यजनक नहीं है। जातीय उन्माद, जातीय भेदभाव RJD का आधार है वैचारिक, और इसी आधार पर वो लड़वाते भी रहे हैं, हत्या भी करवाते रहे हैं। लेकिन अब जमाना बदल गया है। भारतीय जनता पार्टी और nda सबका साथ सबका विकास में विश्वास करता है और इसीलिए ये एक ऐतिहासिक निर्णय है जिसमें उन्होंने दस प्रतिशत सवर्ण जातियों को जो आरक्षण के सीमा में नहीं थे उन्हें आर्थिक आधार पर आरक्षण देने का ऐतिहासिक निर्णय लिया है। और इसमें सभी वो लोग भी हैं जो अन्य दूसरे समुदाय के भी जो मुसलमान या बाकी समाज के जो अगली जाति माने जाते हैं उनको भी ये लाभ मिलेगा। तो इसलिए इसका ऐतिहासिक निर्णय है और बाकी दलों ने भी इसका समर्थन किया, हम उन्हें धन्यवाद देते हैं। लेकिन भगवान RJD को सद्बुद्धि देते तो अच्छा रहता।
तो आपने देखा कि किस तरह से Vinod Narayan Jha RJD के किसी समय में दिए गए भूरा बाल के बयान को फिर से उखाड़ कर लाए हैं। 2019 की राजनीति में आरोप प्रत्यारोप का दौर ऐसे ही आए दिन चलता रहेगा, जहां उन्होंने RJD को भूरा बाल पे राजनीति करने के बारे में आरोप लगाया है कि सीधा-सीधा उनके ऊपर ये आरोप लगाया है कि RJD कहीं ना कहीं वापस अपने पुराने फॉर्म में लौट रही है। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने केंद्र सरकार के द्वारा ये जो दस प्रतिशत का आरक्षण का मास्टर कार्ड खेला गया है, इस पर भी उन्होंने ये कहा कि विपक्षी दल BJP के इस स्टैंड पर उसके साथ में है। फिलहाल आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी रहेगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देश दुनिया की सारी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए LiveCities डॉट इन के साथ बने रहें। धन्यवाद।